दोस्तों, Reliance Foundation की तरफ से एक नए scholarship प्रोग्राम को लॉन्च किया गया है, जिसके लिए अंडर ग्रेजुएट और ग्रेजुएट दोनों ही टाइप के student एलिजिबल होने वाले हैं। यानी कि अगर आप ट्वेल्थ पास हैं, अंडर ग्रेजुएट हैं, तो भी आप इस scholarship प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर सकते हैं और अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट कर रहे हैं तो भी आप इस scholarship के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर सेलेक्ट हो जाते हैं तो आपको दो लाख रुपए तक का scholarship मिलने वाला है। अब इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कैसे आप इस scholarship प्रोग्राम के लिए अप्लाई करेंगे, क्या सिलेक्शन प्रोसेस होने वाला है और इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगा, सब कुछ दोस्तों मैं आपको डिटेल में इस वीडियो में बताऊंगा। तो सब कुछ जानने के लिए बस आप इस वीडियो को लाइक कर दो एंड कंटिन्यू गाइस इस वीडियो को देखते रहो।
दोस्तों सबसे पहले आपको Reliance Foundation scholarship की ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लेना है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आप ऊपर देखेंगे तो अंडर ग्रेजुएट scholarship, उसके बाद पोस्ट ग्रेजुएट scholarship, जो भी दोस्तों आप हैं उसे आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप अंडर ग्रेजुएट हैं तो इसे आपको सेलेक्ट करना है, पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो इसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो अभी हम अंडर ग्रेजुएट हैं तो इसे हम सेलेक्ट कर लेते हैं। मैं आपको अंडर ग्रेजुएट का अप्लाई करके दिखाने वाला हूँ, ठीक है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको scholarship फीचर्स के बारे में बताया गया है, जिसमें दोस्तों सबसे अच्छी बात यह कि 5000 स्कॉलर्स को सेलेक्ट किया जाएगा, यानी कि scholarship प्रोग्राम के लिए, तो ये काफ़ी बड़ी बात है। उसके साथ साथ यहाँ पर दोस्तों जो scholarship अमाउंट होगा वो दो लाख रुपए तक का होने वाला है, यानी कि अगर आपका सिलेक्शन होता है तो ऐसे में आपको दो लाख रुपए का scholarship अमाउंट मिलने वाला है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर नीचे दोस्तों scholarship वैल्यूज़ के बारे में बताया गया है, तो इसे आप चाहे रीड आउट कर सकते हैं, यहाँ पर कुछ इंफॉर्मेशन आपको दी गई है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर दिया गया है एप्लीकेशन एंड सिलेक्शन प्रोसेस, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज है दोस्तों कि ये जो फॉर्म है ये क्लोज हो जाएगा चौदह फरवरी दो हज़ार तेईस को। तो दो हज़ार तेईस यानी कि चौदह फरवरी दो हज़ार तेईस से पहले ही आपको अप्लाई कर लेना है। अगर आप इसके बाद अप्लाई करने आते हैं तो ये फॉर्म जो है क्लोज हो जाएगा, तो उसके बारे में आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर दोस्तों आपको चार स्टेप के बारे में बताया गया है जिसमें आपका सिलेक्शन होगा। सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना होगा, application form को भरना होगा एंड इसे सबमिट करना होगा, जिसके बारे में यहाँ पर पूरा का पूरा मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका एक टेस्ट होगा। ये जो टेस्ट है ना दोस्तों ये साठ मिनट का होगा और यहाँ पर दोस्तों एमसीक्यू यानी कि मल्टीपल चॉइस टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे जिसका आपको आंसर देना होगा। ये टेस्ट जैसे ही आप कंप्लीट करते हैं उसके बाद दोस्तों जो अगला स्टेप आता है वो है दोस्तों फर्स्ट लेवल सिलेक्शन। आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। ये फर्स्ट लेवल सिलेक्शन के बारे में यहाँ पर बताया गया है। उसके बाद आता है अनाउंसमेंट। अनाउंसमेंट में दोस्तों पाँच हज़ार स्कॉलर्स को सेलेक्ट किया जाएगा, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बता दिया। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों जो अनाउंसमेंट होगा, जो रिजल्ट आएगा वो मार्च दो हज़ार तेईस में आपको पता चल जाएगा कि आपका सिलेक्शन हुआ है या फिर नहीं हुआ है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर कुछ कॉन्टैक्ट डिटेल दिया गया है जिसपे आप चाहें तो व्हाट्सएप करके या फिर डायरेक्टली कॉल करके और भी जो इंफॉर्मेशन है उसे कलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जैसे आप नीचे आते हैं यहाँ पर आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बताया गया है कि कौन-कौन एलिजिबल है।
सबसे पहले आप देखेंगे तो यहाँ पर तीन पॉइंट मेंशन किया गया है, ये तीनों पॉइंट आपको ध्यान से देख लेना है। सबसे पहला है कि आप एक भारतीय नागरिक होने चाहिए अप्लाई करने के लिए, और आप ट्वेल्थ में पास होने चाहिए, 60% से ज़्यादा आपका मार्क्स होना चाहिए ट्वेल्थ में, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये पूरा का पूरा देख लेना है, तभी आप एलिजिबल होंगे। उसके बाद student यानी कि आपके घर की जो हाउस होल्ड इनकम है वो 15 लाख से कम होनी चाहिए। तो ये तीन पॉइंट यहाँ पर मेंशन किया गया है। और अगर आपके घर की हाउस होल्ड इनकम 2.5 लाख से कम है तो ऐसे में आपको ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाएगा, उसके बारे में भी यहाँ पर मेंशन किया गया है। तो ये तीन पॉइंट है जो आपको ध्यान में रख लेना है, ठीक है। उसके बाद जैसे आप नीचे आते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपको बताया गया है क्लिक here to apply, ठीक है। तो यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं, तो आपको इसी के ऊपर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो नीचे एक फॉर्म खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको ये जो ऊपर चेकबॉक्स दिया गया है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है इस प्रकार से। उसके बाद दोस्तों आपका जो ट्वेल्थ में परसेंटेज आया है उसे आपको यहाँ पर डाल देना है कि 60 परसेंट, सेवेंटी, एटी जो भी परसेंट आया है उसे डाल देना है। यहाँ से आपको सेलेक्ट डिग्री स्ट्रीम, आपको अपना जो डिग्री का स्ट्रीम है उसे सेलेक्ट कर लेना है। सभी ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल हैं, जो भी आपका है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए इस प्रकार से। उसके बाद सेलेक्ट डिग्री टाइप, आपको यहाँ पर डिग्री का जो टाइप है उसे चूज कर लेना है इस प्रकार से। उसके बाद यहाँ पर डिग्री का ड्यूरेशन कितने साल का होने वाला है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपको अपना फर्स्ट नेम एंटर कर देना है, जो भी आपका फर्स्ट नेम है लास्ट नेम यहाँ पर एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपको अपना एक ईमेल आईडी डाल देना है। ईमेल आईडी डालने के बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर दे देना है। उसके बाद यहाँ पर आएंगे तो सिलेक्ट सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन, आपको इस प्रोग्राम के बारे में कहाँ से पता चला है, तो यहाँ पर कई ऑप्शन है, तो आपको यहाँ पर यूट्यूब सेलेक्ट कर लेना है, क्योंकि आप यूट्यूब पर इस मीन्स प्रोग्राम के बारे में देख रहे हो तो यहाँ से आप अप्लाई करेंगे तो आपको यूट्यूब सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको अपना जो डिस्ट्रिक्ट होता है उसे सेलेक्ट कर लेना है, तो यहाँ पर सभी डिस्ट्रिक्ट दिया गया है, जो भी आपका है आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है इस प्रकार से, ठीक है। यहाँ पर आपको अपना हाउस होल्ड इनकम सेलेक्ट करना है कि आपके घर की हाउस होल्ड इनकम कितना है। यहाँ पर सभी ऑप्शन दिया गया है, तो आप अपने हिसाब से इस प्रकार से सेलेक्ट कर लीजिए। ये सब चीज़ें होने के बाद दोस्तों आपको नीचे आना है, ये दोनों जो चेकबॉक्स है इसके ऊपर क्लिक करना है और कैप्चा कोड को यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद सबमिट कर देना है। जैसे आप इसे सबमिट करते हैं यहाँ पर लिखा हुआ आ जाता है you are eligible to apply to the scholarship, ठीक है। तो अब आपको यहाँ पर सिंपली क्या कर देना है, जो नीचे डन का बटन दिया गया है इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको अपना जो मेल सेक्शन है यानी कि जो ईमेल है उसे ओपन कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों आपको एक यूजर नेम और एक पासवर्ड भेजा जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारा यूजर नेम आ चुका है, उसके बाद यहाँ पर पासवर्ड भी आ चुका है, ठीक है। अब आपको इसी से लॉगिन करना है। लॉगिन कैसे करेंगे, यहाँ पर दोस्तों आपको एक लिंक भी दिया गया है, लिंक टू एप्लीकेशन। जैसे ऊपर आप देखेंगे यहाँ पर देख लीजिए क्लिक टू एप्लीकेशन, ठीक है। तो आपको यहाँ पर आगे क्लिक हियर का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक कर लेना है।
इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपना जो यूजर नेम है उसे डाल देना है, पासवर्ड डाल देना है जो आपको ईमेल आईडी पर मिला है। उसके बाद आपको यहाँ पर लॉगिन कर लेना है। जैसे आप इसे लॉगिन करेंगे आपको अपना पासवर्ड चेंज करने के लिए बोला जाएगा, क्योंकि ये ऑटो जनरेट पासवर्ड होता है तो इसे आपको चेंज करना है। तो सेंड ओटीपी पे क्लिक करके ओके करना है। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों कई ऑप्शन आ जाता है, तो जो करंट पासवर्ड जो ईमेल आईडी पर मिला है उसे आपको डाल देना है यहाँ पर। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको अपना एक न्यू पासवर्ड बना लेना है। जो न्यू पासवर्ड आप बनाएंगे वही यहाँ पर डाल के दोबारा से आपको कंफर्म कर लेना है। उसके बाद जो आपके ईमेल आईडी पर एक ओटीपी भेजा गया है उसे यहाँ पर डाल देना है और चेंज पासवर्ड के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप चेंज पासवर्ड के ऊपर क्लिक करते हैं आपका पासवर्ड सक्सेसफुली दोस्तों चेंज हो जाता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब सिंपली दोस्तों वापस से आपको यहाँ पर लॉगिन करना है, अपना जो यूजर नेम है और जो आपने न्यू पासवर्ड बनाया उसे डालकर दोस्तों आपको यहाँ पर लॉगिन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर इनके टर्म्स आ जाता है, तो इसे आपको एग्री कर लेना है। जैसे आप एग्री करते हैं आपके ईमेल आईडी पर वापस से एक ओटीपी भेजा जाता है, तो आपको जो ओटीपी है उसे दोस्तों यहाँ पर एंटर कर लेना है। ओटीपी यहाँ पर डालने के बाद नीचे सबमिट के बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसे सबमिट करते हैं आपके सामने एप्लीकेशन आ जाता है, तो यहाँ पर कंटिन्यू एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करना है। आपके सामने दोबारा से application form खुल जाएगा। यहाँ पर आपके कुछ पर्सनल डिटेल जो स्टार्टिंग में आपने फिलअप किया है वहां से आ जाता है, लेकिन बहुत सारी चीजें मिसिंग है तो इसे आपको अपने से ही फिलअप करना होगा। ठीक है, यहाँ पर आपको पूरा का पूरा अपने बारे में डिटेल्स भर देना है। जैसे आप ये पूरा का पूरा फॉर्म फिलअप कर लेते हैं उसके बाद आपको ऊपर की तरफ चले आना है। यहाँ पर दोस्तों आपको एकेडमिक डिटेल्स के ऊपर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अपने एजुकेशन के बारे में पूरी जो डिटेल्स है उसे यहाँ पर डाल देना है, जैसे कि आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपको अचीवमेंट्स के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपने अचीवमेंट्स के बारे में बता देना है, जो भी अवार्ड एंड अचीवमेंट्स है। फिर सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट के ऊपर आना है। यहाँ पर आपको अपना जो ट्वेल्थ का मार्कशीट है उसे दोस्तों आप चाहें तो अपलोड कर सकते हैं, तो इसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपको अपना ट्वेल्थ का जो मार्कशीट है या सर्टिफिकेट है उसे यहाँ पर अपलोड कर लेना है, जिसकी साइज दो एमबी की होनी चाहिए। ये सब चीज़ें आपको यहाँ पर अपलोड कर लेना है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों लास्ट में आता है रिव्यू एप्लीकेशन। इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपका पूरा का पूरा जो एप्लीकेशन है ये खुलकर आ जाता है, जिससे आपको एक बार चेक कर लेना है सब चीज़ें परफेक्ट है। अगर सब चीज़ सही है तो आपको सबमिट एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट करते हैं आपका फॉर्म यहाँ से सबमिट हो जाता है। अब दोस्तों आपने यहाँ पर पहला जो स्टेप था उसे कंप्लीट कर लिया है, यानी कि एप्लीकेशन को भरकर पूरा का पूरा सबमिट कर दिया है। अब आपको दोस्तों जो टेस्ट है उसे देना होगा। इस टेस्ट का जो ड्यूरेशन होगा वो 60 मिनट का होगा और इसमें मल्टीपल चॉइस टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। इसके बारे में दोस्तों आपको ईमेल पर ही गाइड कर दिया जाएगा कि कब टेस्ट होगा, कैसे होगा, सब कुछ दोस्तों आपको ईमेल पर मिल जाएगा। समझ गए? तो यहाँ पर हमने पहला स्टेप पूरा कंप्लीट कर लिया है। अब आपका टेस्ट होगा। टेस्ट जैसे आप पास आउट करते हैं फिर आपका जो इनिशियल सिलेक्शन है वो सब होना शुरू हो जाएगा।
उसके बाद अनाउंसमेंट होगा। तो ये सब चीज़ें दोस्तों आपको पता चलती रहेंगी जैसे आप ये टेस्ट कंप्लीट कर लेते हैं। तो इस प्रकार दोस्तों आप रिलायंस फाउंडेशन के ये जो scholarship प्रोग्राम है इसके लिए online अप्लाई कर सकते हैं और आसानी से दोस्तों scholarship का लाभ उठा सकते हैं। तो अगर आप एक student हैं तो ज़रूर से ज़रूर इस प्रोग्राम के लिए अप्लाई करें। बहुत ही बोल सकते हैं बेनिफिट वाला यह प्रोग्राम आया है रिलायंस की तरफ से। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। Thank you दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।